नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam Guru में। दोस्तों आज मैं लेके आ रहा हूं आपके लिए सामान्य विज्ञान के 60 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी आने वाली परीक्षाओं जैसे railway NTPC, Group D, SSC और अन्य सरकारी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। दोस्तों आप जानते हैं कि रेलवे परीक्षाओं में Science सब्जेक्ट से सर्वाधिक प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए आप पेन और डायरी उठाइए और आप हमारे साथ नोट्स बनाते चलिए, जो आपकी रेलवे एग्जाम के टाइम में बहुत ही उपयोगी साबित होगा। आज के इस वीडियो का दोस्तों टारगेट स्कोर रहेगा 50 प्रश्न, मतलब यदि आपके 60 में से 50 प्रश्न सही हैं तो आपकी तैयारी बिल्कुल ठीक चल रही है, और यदि कम नंबर आते हैं दोस्तों तो आपको तैयारी बढ़ाना चाहिए। दोस्तों आप भी हमारे साथ दोस्तों प्रश्नों के उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देते चलिए, ताकि और लास्ट में जरूर बताएं कि आपका कितने नंबर मिले हैं। दोस्तों ये सभी प्रश्न वही हैं जो रेलवे परीक्षाओं में बार-बार पूछे जा रहे हैं, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपका कोई प्रश्न छूट न जाए। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने एक प्रश्न पूछा था कि रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र या लाइफ साइकिल में किस चरण में वंजिक तंतु पैदा करता है या उपयोगी तंतु पैदा करता है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number C, pupa. Pupa की अवस्था में वह वंजिक तंतु पैदा करता है। जिन जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी पर क्लिक किया है कमेंट्स बॉक्स में, उन सभी का उत्तर सही है। दोस्तों आज के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक, कैल्शियम कार्बाइड पर जल डालने से बनता है। दोस्तों जब हम कैल्शियम कार्बाइड पर जल को प्रवाहित करेंगे तो क्या मिलेगा? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number C, acetylene. Acetylene gas का निर्माण होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर दो, वाणिज्यिक बर्फ संयंत्र में या कारखाने के लिए प्रयुक्त प्रशीतक है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number C, ammonia. Ammonia का प्रयोग किया जाता है दोस्तों वाणिज्यिक बर्फ निर्माण के लिए। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तीन, एक ही पादप में एक पुष्प के परागकणों का दूसरे पुष्प के वतिकाग्र पर जाना कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, गीतोनोगमी। गीतोनोगमी कहलाता है। जब एक ही पादप के एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर वतिकाग्र जाते हैं या उनके कण जाते हैं या परागकण जाते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर चार, परख नलियों में रखे हुए एच टू ओ या जल को जलीय एन ए ओ एच विलयन या सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन की सहायता से अंतर बनाया जा सकता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, लाल लिटमस की सहायता से। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर पांच, मायोपिया से क्या तात्पर्य है? मायोपिया से क्या तात्पर्य है या क्या समझते हैं दोस्तों आप? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष को मायोपिया कहते हैं दोस्तों, और इसके निवारण के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर छह, cod liver oil. Cod liver oil किसका संयुक्त समृद्ध स्रोत है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, विटामिन ए का। Cod liver oil vitamin A का समृद्ध स्रोत है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर सात, ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण के कितने एटीपी अणु प्राप्त होते हैं? दोस्तों जब ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण होगा तो हमें कितने एटीपी अणु प्राप्त होंगे? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, अड़तीस एटीपी अणु प्राप्त होंगे। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर आठ, पानी की अस्थायी कठोरता को किसके प्रयोग से दूर किया जा सकता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, चूना चूना पत्थर या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की सहायता से। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ, फोटोग्राफी में फिक्सर के रूप में प्रयोग होता है। फोटोग्राफी में फिक्सर के रूप में क्या प्रयुक्त होता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number A, sodium thiosulphate. Sodium thiosulphate का उपयोग होता है दोस्तों फोटोग्राफी में। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर दस, अनुवांशिक लक्षण जनक में संतान किसके द्वारा जाते हैं? अनुवांशिक लक्षण जनक से संतान में किसके द्वारा जाते हैं? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जीन के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर या जनक से संतान में अनुवांशिक लक्षणों का प्रत्यापन होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर ग्यारह, भारत में हॉकी स्टिक किससे बनाती है? भारत में हॉकी स्टिक या हॉकी की जो छड़ी होती है दोस्तों वह किससे, किस पेड़ की, आ, किस पेड़ की लकड़ी से बनी होती है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number B, Morus alba. अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर बारह, गन्ने की शक्कर को ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में जल अपघटित करने वाला एंजाइम है। गन्ने की शुकर को, गन्ने की शक्कर को दोस्तों ग्लूकोज और फ्रक्टोज में अपघटित करने वाला एंजाइम कौन सा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, इन्वर्टेज। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर तेरह, किसी पिंड का अधिकतम भार है। किसी पिंड का अधिकतम भार कहाँ होगा दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, निर्वात में। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर चौदह, रुधिर का थक्का या क्लॉट जमने के लिए आवश्यक है। रुधिर का थक्का जमने के लिए क्या आवश्यक है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है option number C, calcium. Calcium की आवश्यकता होती है रुधिर के थक्का जमाने में। दोस्तों यदि आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। साथ ही दोस्तों कमेंट्स बॉक्स में प्रश्नों का उत्तर भी देते जाइए और अंत में भी बताएं कि आपका आज के वीडियो में कितने नंबर मिले हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर पंद्रह, एमिनो अम्ल मिलते हैं। एमिनो अम्ल किसमें मिलते हैं दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, प्रोटीन में, या प्रोटीन एमिनो अम्लों से मिलकर बने होते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सोलह, वात्या भट्टी या ब्लास्ट फर्नेस में उत्पादित लोहा है। वात्या भट्टी में दोस्तों कौन से लोहे का निर्माण होता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number A, cast iron या कास्ट लोहे का निर्माण होता है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्रह, न्यूरॉन्स के कोशिकाओं की संख्या सबसे अधिक होती है। न्यूरॉन्स के कोशिकाओं की संख्या सर्वाधिक होती है, तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, मस्तिष्क में। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर अट्ठारह, जैविकी में जल में विलेय पदार्थों को कहा जाता है। जैविकी में जल में विलेय पदार्थों को क्या कहा जाता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, जल जल रागी।
जल जैविकी में जल में विलय पदार्थों को जलरागी कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन आ, कौन अधातु नहीं है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी एल्यूमिनियम अधातु नहीं है, यह धातु है, जबकि कार्बन, सल्फर, नाइट्रोजन अधातु तत्व है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 20, एक दो न्यू, न्यूटन संवेग वाले तीन किलोग्राम द्रव्यमान वाले पिंड की गतिज ऊर्जा क्या होगी? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी तीन बटे दो जूल। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 21, निम्नलिखित निम्नलिखित में से अभ्रूणपोषी बीज कौन सा है? इनमें से दोस्तों अभ्रूणपोषी बीज कौन सा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मटर। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 22, मनुष्य में निश्वासित वायु में ऑक्सीजन की कितनी मात्रा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी सोलह प्रतिशत। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तेईस, इलेक्ट्रिक लैंप का आविष्कार किसने किया था? इलेक्ट्रिक लैंप किसने बनाया था दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए फोर्ड ने। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौबीस, एक ओर बंद तथा दूसरी ओर खुले एक पाइप देगी। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सभी विषम हार्मोनिक हार्मोनिक्स। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर पच्चीस, किसके उत्पादन में ईस्ट का उपयोग होता है? दोस्तों इनमें से किसके उत्पादन में ईस्ट का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब है option number A ethyl alcohol. Ethyl alcohol के निर्माण में ईस्ट का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में से किसमें निसंक्रामक तत्व नहीं है? इनमें से दोस्तों किसमें निसंक्रामक तत्व नहीं है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आग में नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सत्ताईस, आंखों की दृष्टि पटल पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। दोस्तों आंखों पे जो दृष्टि पटल पर प्रतिबिंब बनता है वो कैसा होता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए वास्तविक होता है और उल्टा बनता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अट्ठाईस, बीस किलोग्राम की वस्तु को जमीन से एक मीटर ऊपर उठाने उठाए रखने के लिए कितना कार्य करना पड़ेगा दोस्तों? बीस किलोग्राम की वस्तु को जमीन से एक मीटर ऊपर उठाए रखने के लिए कितना कार्य करना पड़ेगा? तो इसका सही जवाब है option number A zero joule कार्य करना पड़ेगा। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर उनतीस, नील नील निम्नलिखित रंजक है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए वेट, नील एक वेट रंजक है। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर तीस, दो सौ किलोग्राम भार की एक नाव पानी में तैरती है, विस्थापित पानी का भार होगा। विस्थापित पानी का भार दोस्तों कितना होगा? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 200 किलोग्राम ही होगा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर इकतीस, निम्नलिखित में से किसकी कमी से व्यक्ति को घेंगा रोग होता है? इनमें से दोस्तों किसकी कमी से व्यक्ति को घेंगा रोग हो जाता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आयोडीन की कमी से। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बत्तीस, आवर्त सारणी में सबसे हल्का तत्व है।
दोस्तों आवर्त सारणी में सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number A lithium. Lithium सबसे हल्का तत्व है और इसका उपयोग मोबाइल बैटरी बनाने में किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर तैंतीस, कोई वस्तु अधिकतम भारशील हो जाती है। कोई वस्तु अधिकतम भारशील कब हो जाती है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी निर्वात में। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौंतीस, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? मानव मस्तिष्क का दोस्तों भार कितना होता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 1350 ग्राम। महिलाओं में 1350 ग्राम का मानव मस्तिष्क होता है, जबकि पुरुषों में 1450 ग्राम का। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 35, समुद्री ककड़ी, समुद्री ककड़ी या सी कुकुम्बर निम्नलिखित में से किस किसे इंगित करती है? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी एक समुद्री अकशेरुकी को। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर 36, जल के साथ स्वच्छ विलयन नहीं बनाने वाला यौगिक है। इनमें से दोस्तों कौन सा है जो जल के साथ स्वच्छ विलयन नहीं बनाने वाला यौगिक है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए बेंजोइक अम्ल। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर सैंतीस, छेद बनाने के लिए बर्मा से चूड़ी बनाने की क्रिया को कहते हैं। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी टैंपिंग। छेद बनाने के लिए बर्मा से चूड़ी बनाने की क्रिया को टैंपिंग कहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर अड़तीस, खाद्य खाद्य कड़ी या जाल फूड चेन में शाकाहारी होते हैं। शाकाहारी कौन से स्तर पर होते हैं दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी प्राथमिक उपभोक्ता। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर उनचालीस, किसी अम्ल का उपयोग सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है। इनमें से दोस्तों किस अम्ल का उपयोग सीसा सीसा संचायक बैटरी में किया जाता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चालीस, कैमरे कैमरे का कौन सा भाग आंख के रेटिना की तरह कार्य करता है? इनमें से दोस्तों कैमरे का कौन सा भाग है जो आंख की रेटिना की तरह कार्य करता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए फिल्म या पर्दा। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर इकतालीस, बादलों की दिशा एवं गति मापने वाला यंत्र कहलाता है। बादलों की दिशा एवं गति मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं दोस्तों? तो इसका सही जवाब है option number C nephroscope. Nephroscope की सहायता से बादलों की दिशा और गति को मापा जाता है, जबकि वर्षा की मात्रा को मापन के लिए रेनगेज मापी का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर बयालीस, सामान्य वायु के नमूने में उपस्थित नहीं होने वाली गैस है। सामान्य वायु के नमूने में दोस्तों कौन सी गैस उपस्थित नहीं होती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी क्लोरीन। अगला प्रश्न दोस्तों प्रश्न नंबर तैंतालीस, वायु में ध्वनि का लगभग वेग है। वायु में ध्वनि का वेग कितना है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए 330 मीटर प्रति सेकंड। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर चौवालीस, आर्द्रता मापी यंत्र की सहायता से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? आर्द्रता मापी के यंत्र से किसका मापन किया जाता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी अपेक्षित आर्द्रता का। अगला प्रश्न है दोस्तों प्रश्न नंबर पैंतालीस, पुनरुद्भवन मिलता है। पुनरुद्भवन मिलता है किसमें मिलता है दोस्तों? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी फ्लेनरिया में। फ्लेनरिया में पुनरुद्भवन मिलता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर छियालीस, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को क्या कहते हैं? सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने के लिए जो उपकरण उपयोग किया जाता है दोस्तों उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी एक्टियोमीटर। एक्टियोमीटर की सहायता से सूर्य की किरणों की तीव्रता को मापा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सैंतालीस, सुपारी का कार-, खाने योग्य भाग है। सुपारी का खाने योग्य भाग कौन सा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी भ्रूणपोष। भ्रूणपोष को, को खाया जाता है सुपारी से। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर अड़तालीस, टिटनेस बीमारी को इस नाम से भी जाना जाता है। टिटनेस बीमारी को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी लोकोजा, लोकजा। टिटनेस बीमारी को धनुष, धनुष, धनुष्कार या लोकजा के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर उनपचास, प्रकाश तरंग। प्रकाश तरंग है, कैसी तरंग है प्रकाश तरंग? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी अनुप्रस्थ तरंग है, जिसमें तरंग की दिशा माध्यम के कणों के कंपन की दिशा के लंबवत होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर पचास, निम्नलिखित में से किसमें विद्युत संयोजन एवं सहसंयोजक बंध होते हैं? तो इसका सही जवाब है option number D sodium hydroxide में विद्युत संयोजक और सहसंयोजक बंध उपस्थित होते हैं। प्रश्न नंबर इक्यावन, प्रतिदिन तीन घंटे जलाने पर सौ वाट के दस लैंपों की मासिक खपत होगी, कितनी होगी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए दो सौ चालीस मात्रक। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर बावन, उष्मा प्रवाह निम्नलिखित में से किस, किसके अंतर का परिणाम है? उष्मा प्रवाह इनमें से किसके, किसके अंतर का परिणाम है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए तापमान में, तापमान में अंतर का परिणाम है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर तिरपन, राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन है, क्या है दोस्तों राइबोफ्लेविन? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए विटामिन है, या विटामिन का एक प्रकार है राइबोफ्लेविन। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर चौवन, ओ रक्त समूह वाले आदमी का रक्त किसे दिया जा सकता है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सभी रक्त समूह को, या ओ ब्लड वाला व्यक्ति सभी ब्लड ग्रुप के व्यक्ति को रक्त दान कर सकता है, अर्थात ओ को सर्वदाता कहते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर पचपन, नदियों, तालाबों आदि में पाए जाने वाले जलीय हरे पौधों को कहा जाता है। दोस्तों नदियों तालाबों में पाए जाने वाले पौधों को क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी शैवाल। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर छप्पन, पंद्रह फुट प्रति सेकंड की गति से खालिस्तान मीटर प्रति सेकंड के बराबर होगी। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी चार दशमलव पाँच सात मीटर प्रति सेकंड के बराबर होगी। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्तावन, केवल कार्बन से बना पदार्थ होता है। केवल कार्बन से बना पदार्थ क्या है? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number C graphite. Graphite carbon से बना पदार्थ है।
जो कि जो कि कार्बन का एक अपरूप है। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर अट्ठावन, निम्नलिखित में से कौन नाइट्रोजन चक्र में भाग नहीं लेता? इनमें से दोस्तों कौन नाइट्रोजन चक्र में भाग नहीं लेता? तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number B, carbon dioxide. जबकि जीवाणु, नाइट्रिक एसिड, HNO3 ये सभी नाइट्रोजन चक्र में भाग लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर उनसाठ, लाल रक्त कणिकाओं में कौन सा तत्व ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड के वाहक का कार्य करता है? इसका सही जवाब है दोस्तों option number D, haemoglobin. Haemoglobin की सहायता से ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संवहन किया जाता है। दोस्तों आज का हमारा आखिरी प्रश्न, जिसका उत्तर आपको कमेंट्स बॉक्स में देना है और इस वीडियो, इस प्रश्न का उत्तर मैं अगले वीडियो में दूंगा। प्रश्न नंबर साठ, बीस न्यूटन का बल चार किलोग्राम के पिंड पर कार्य करता है तो उसमें उत्पन्न त्वरण होगा। कितना त्वरण होगा दोस्तों? इसका सही उत्तर आपको कमेंट्स बॉक्स में देना है। दोस्तों तो इस प्रकार आज का वीडियो समाप्त हुआ। इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। साथ ही कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं दोस्तों कि आप, आपका आज का स्कोर कितना रहा है। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।